Hi everyone, welcome to exam IQ. Exam IQ इस वीडियो में झारखंड से बनने वाले 1500 महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज का ये चौथा भाग है। तो झारखंड से बनने वाले 1500 महत्वपूर्ण प्रश्न का चौथा सेट है। अगर पिछले सेट नहीं देखे हैं तो जाके देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस सेट का पहला सवाल। तो हजार बागों का शहर के नाम से किसे जाना जाता है? तो आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर है हजारीबाग। तो हजारीबाग को हजार बागों का शहर के नाम से जाना जाता है। अगर हजारीबाग के बारे में ज़्यादा बात करें तो हजारीबाग की स्थापना कब हुई थी? इसकी अगर इसकी स्थापना की बात करें तो इसकी स्थापना 1833 में हुई थी। और हजारीबाग जिले का क्षेत्रफल कितना है? तो हजारीबाग जिले का क्षेत्रफल 3555 किलोमीटर स्क्वायर है। हजारीबाग की शहर जो है कितने पहाड़ियों से घिरा हुआ है? हजारीबाग शहर जो है 7 पहाड़ियों से घिरा हुआ है। और हजारीबाग जिले से एक प्रमुख हजारीबाग डैम है, कौन सा डैम है? कोनार डैम। और हजारीबाग जिले में प्रखंडों की टोटल संख्या कितनी है? प्रखंडों की टोटल संख्या 16 है। और हजारीबाग जिले में विधानसभा क्षेत्रों की संख्या कितनी है? अगर विधानसभा क्षेत्रों की संख्या की बात करें तो हजारीबाग जिले के अंतर्गत 4 विधानसभा क्षेत्र हैं। कौन कौन? हजारीबाग, बरही, बरकट्ठा और बड़का गांव। हजारीबाग जिला कौन सा प्रमंडल के अंतर्गत आता है? हजारीबाग जिला जो है उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल के अंतर्गत आता है। और उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल का मुख्यालय कहाँ है? हजारीबाग जिले में ही। और हजारीबाग जिले में एक यूनिवर्सिटी को है विनोबा भावे यूनिवर्सिटी, जिसकी स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ बानवे में। अगला है मुंडा जनजाति खुद को क्या कहते हैं? तो मुंडा जनजाति जो है खुद को क्या कहते हैं? होरको। तो मुंडा जनजाति अपने आप को होरको कहते हैं। और मुंडा जनजाति जो है झारखंड की तीसरी बड़ी जनजाति है। तो झारखंड की तीसरी बड़ी जनजाति तो मुंडा है। और पहली और दूसरी कौन है? पहली संथाल है और दूसरी कौन है? उरांव। तो मुंडा जनजाति के बारे में कुछ बातें जान लेते हैं जिससे सवाल पूछे जाते हैं। तो मुंडा जनजाति जो है झारखंड की तीसरी बड़ी जनजाति है। और मुंडा जनजाति अपने गोत्र को क्या कहते हैं? अपने गोत्र को किली किली कहते हैं। और मुंडा जनजाति में युवागिरी को क्या बोला जाता है? गीती ओड़ा। और विवाह को क्या बोला जाता है? अरंडी। और मुंडा जनजाति के गांव के मुखिया को मुंडा या तो हातू मुंडा बोला जाता है और गांव के पंचायत को हातू। और मुंडा का सर्वप्रमुख देवता कौन है? सिंहबोंगा। और इसके धार्मिक प्रधान को क्या बोला जाता है? पहान। और एक सवाल पूछा जाता है तो पहान को मिलने वाली लगान मुक्त भूमि को क्या बोला जाता है? डाली कटारी। अगला सवाल देख लेते हैं अब।
वह सामाजिक कार्यकर्ता कौन है जिन्होंने विकास भारती के सचिव के रूप में भी कार्य किया है? तो विकास भारती से जुड़े हुए सामाजिक कार्यकर्ता कौन है जिन्होंने सचिव के रूप में भी कार्य किया है? तो अशोक भगत। तो अशोक भगत जो है विकास भारती के से जुड़े हुए हैं, जो सामाजिक कार्यकर्ता हैं। टैगोर पहाड़ी किस को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो टैगोर पहाड़ी को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो मोहराबादी पहाड़ पहाड़ी। तो मोहराबादी पहाड़ी को ही टैगोर पहाड़ी बोला जाता है। और किस जिले में है? तो रांची जिले में। अगला सवाल, खेरवाल बंसा धर्मपुथी एक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई थी? तो खेरवाल बंसा धर्मपुथी नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई थी? मांझी रामदास टुडू। तो मांझी रामदास टुडू द्वारा रचित पुस्तक का नाम क्या है? खेरवाल बंसा धर्मपुथी। दसम जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो दसम जलप्रपात जो है कौन से नदी पर स्थित है? तो इसका आंसर क्या है? आंसर है कांची नदी पे। तो दसम जलप्रपात कांची नदी पे। आपको कमेंट करके बताना है दसम जलप्रपात झारखंड के किस जिले में स्थित है। एवरेस्ट अभियान पर जाने वाली झारखंड की पहली महिला पर्वतारोही कौन थी? तो एवरेस्ट अभियान पर जाने वाली झारखंड की पहली महिला पर्वतारोही कौन थी? तो इसका सही आंसर है प्रेमलता अग्रवाल। तो प्रेमलता अग्रवाल जो है झारखंड की तरफ से एवरेस्ट अभियान पर जाने वाली पहली महिला पर्वतारोही है। और प्रेमलता अग्रवाल झारखंड के कहाँ के निवासी हैं? जमशेदपुर की। अगला देख लेते हैं, आयरन लेडी ऑफ झारखंड के नाम से किसे जाना जाता है? तो झारखंड का आयरन लेडी किसको बोला जाता है? दयामणि बारला को। तो दयामणि बारला को झारखंड का आयरन लेडी बोला जाता है। और दयामणि बारला का संबंध किस क्षेत्र से है? वे एक पत्रकार हैं। अगला सवाल देख लेते हैं, आदिवासी लोगों के बीच बिरसा मुंडा किस नाम से जाने जाते थे? तो आदिवासी लोगों के बीच बिरसा मुंडा कौन से नाम से जाने जाते थे? धरती आबा। तो धरती आबा के नाम से बिरसा मुंडा जो है आदिवासियों के बीच जाने जाते थे। और बिरसा मुंडा का जन्म कब हुआ था? तो 15 नवंबर 1875 को हुआ था। और इसकी मृत्यु कब हुई? 1900 को इसकी मृत्यु हुई। आपको यहाँ कमेंट करके बताना है 9 जून या 9 जुलाई या 9 अप्रैल या, या 9 मई, आपको कौन किस महीने में इसकी मृत्यु हुई थी 1900 ईस्वी में। और बिरसा मुंडा ने किस विद्रोह का नेतृत्व किया था? मुंडा विद्रोह। और मुंडा विद्रोह का प्रधान सेनापति कौन था? Gaya Munda. City of waterfall किसे कहा जाता है? तो सिटी ऑफ वाटरफॉल किसे कहा जाता है? रांची को। रांची को सिटी ऑफ वाटरफॉल के नाम से भी जाना जाता है।
अलग झारखंड राज्य की मांग को लेकर किसने लाल खंड का नारा दिया था? तो अलग झारखंड राज्य की मांग को लेकर लाल खंड का नारा देने वाला झारखंड के प्रमुख व्यक्ति कौन था? ए के रॉय, अजीत कुमार राय इसका पूरा नाम होता है ए के रॉय, जिन्होंने अलग झारखंड की मांग को लेकर लाल खंड का नारा दिया था। किस जिले का मुख्यालय चाईबासा है? तो चाईबासा कौन से जिले का मुख्यालय है? चाईबासा जो है पश्चिमी सिंहभूम जिले का मुख्यालय है। पश्चिमी सिंहभूम जिले का मुख्यालय है चाईबासा। और जमशेदपुर कौन सी दो नदियों के संगम पर स्थित है? तो जमशेदपुर जो है दो नदी के संगम पर बसा है, एक सोनरेखा और खरकई। और सोनरेखा झारखंड की एकमात्र ऐसी नदी है जो अपना जल स्वतंत्र रूप से बंगाल की खाड़ी से गिराती है, गिराती बंगाल की खाड़ी में गिराती है। और सोनरेखा नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? रांची का नगड़ी क्षेत्र। छोटा नागपुर की रानी के नाम से किसे जाना जाता है? तो छोटा नागपुर की रानी के नाम से किसको जाना जाता है? नेतरहाट को। नेतरहाट को छोटा नागपुर की रानी के नाम से जाना जाता है। और नेतरहाट जो है झारखंड का सर्वाधिक ठंडा प्रदेश है और सर्वाधिक वर्षा वाला भी स्थान नेतरहाट ही है। और नेतरहाट झारखंड के किस जिले में स्थित है? झारखंड के लातेहार जिले में स्थित है। चांडिल डैम का निर्माण किस नदी पे किया गया है? तो चांडिल डैम का निर्माण स्वर्णरेखा नदी पे किया गया है। तो चांडिल डैम का निर्माण स्वर्णरेखा नदी पे। और झारखंड की किस नदी में सोने के अंश पाए जाते हैं? तो स्वर्णरेखा नदी में ही। तो झारखंड में बिरसा जूलॉजिकल पार्क किस स्थान पर स्थित है? तो झारखंड में बिरसा जूलॉजिकल पार्क जो है कौन से स्थान पर स्थित है? तो रांची में स्थित है। तो रांची हो जाएगा आंसर। आगे देखते हैं अब, झारखंड का एक औद्योगिक विकास क्षेत्र आदित्यपुर किस शहर के समीप स्थित है? तो झारखंड का औद्योगिक विकास क्षेत्र जो आदित्यपुर है कौन से प्रमुख शहर के नज़दीक स्थित है? तो जमशेदपुर इसका आंसर है। तो जमशेदपुर का निकट है। सारंडा वन किस जिले में मुख्यतः स्थित है? तो सारंडा वन का विस्तार मुख्यतः कौन से जिले में है? तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर जो है पश्चिमी सिंहभूम में। तो पश्चिमी सिंहभूम में सारंडा जंगल का विस्तार है। और सारंडा जो है झारखंड का सबसे बड़ा वन क्षेत्र है। तो सबसे झारखंड का सबसे बड़ा वन क्षेत्र सारंडा जो झारखंड के पश्चिमी जिलों में जिले में स्थित है और पश्चिमी जी पश्चिमी सिंहभूम में स्थित है। और पश्चिमी सिंहभूम जिले का मुख्यालय चाईबासा है। झारखंड की सांस्कृतिक राजधानी के रूप में किसे जाना जाता है? तो झारखंड की सांस्कृतिक राजधानी के रूप में किसको जाना जाता है? और देवघर को। तो देवघर को झारखंड की सांस्कृतिक राजधानी के रूप में जाना जाता है। और देवघर के, के त्रिकुट पहाड़ से मयूराक्षी नदी निकलती है।
झारखंड की जेल में चेतन महाराज द्वारा लिखित पुस्तक का नाम क्या था? तो झारखंड की जेल में चेतन महाराज द्वारा लिखित पुस्तक का नाम क्या था? The banned voice of Bokaro jail, जो चेतन महा-, महाराज द्वारा लिखित पुस्तक है। तो झारखंड में पुरुषों की सबसे सामान्य पोशाक क्या है जो कपड़े का एक टुकड़ा होता था? तो भगवा जो पुरुष पहनते हैं, देखिए जो एक कपड़े का टुकड़ा होता है। तो 9 जून 1900 ईस्वी को कौन से नेता की मृत्यु हुई थी? ये सवाल कमेंट करने पहले आपको बोले थे, लेकिन अब इसका आंसर भी मिल जाएगा। तो 9 जून 1900 ईस्वी को बिरसा मुंडा की मृत्यु हुई थी। तो किसकी मृत्यु? बिरसा मुंडे मुंडा की। और कहाँ हुई थी? रांची जेल में। और किस बीमारी से? हैजा बीमारी से। तो झारखंड पंचायत चुनाव में महिलाओं के लिए कितने प्रतिशत आरक्षण की व्यवस्था है? तो झारखंड पंचायत चुनाव में महिलाओं के लिए आरक्षण की व्यवस्था कितनी है? 50%। कितना है? 50% आरक्षण की व्यवस्था है महिलाओं के लिए झारखंड पंचायत चुनाव में। और ये सवाल JSSC सीजीएल 2016 में पूछा गया था, जो रद्द हो गया। झारखंड का शिल्प कला डोकरा किससे संबंधित है? तो झारखंड की शिल्प कला डोकरा या तो धोखरा जो है किससे संबंधित है? लोहा गलाने से। तो धातु, धातु से संबंधित है डोकरा शिल्प कला। आगे अब देखते हैं, फूल डुंगरी किस शहर के निकट स्थित है? तो फूल डुंगरी जो है झारखंड के कौन से शहर के निकट स्थित है? तो घाटशिला। तो फूल डुंगरी किस शहर के नजदीक है? घाटशिला के नजदीक है। इंडियन स्कूल ऑफ माइंस कहाँ स्थित है? तो इंडियन स्कूल ऑफ माइंस कहाँ पे स्थित है? धनबाद जिले में स्थित है। तो सही आंसर है धनबाद में। और धनबाद को कोयलांचल या तो कोयला नगरी के नाम से भी जाना जाता है। और धनबाद में स्थित विश्वविद्यालय का नाम क्या है? विनोद बिहारी बिहा-, विनोद बिहारी महतो विश्व कोयलांचल विश्वविद्यालय। मुंडारी लोक कथाएं पुस्तक किसने लिखी? तो मुंडारी लोक कथाएं नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है? जगदीश त्रिगुनायत। तो मुंडारी लोक कथाएं जो है जगदीश त्रिगुनायत द्वारा रचित पुस्तक है। श्री सम्मेद शिखर को कौन और से नाम से जाना जाता है? तो श्री सम्मेद शिखर को कौन नाम से जाना जाता है? पार्श्वनाथ पहाड़ी। तो सम्मेद शिखर को पार्श्वनाथ पहाड़ी के नाम से जाना जाता है। और पार्श्वनाथ पहाड़ी से काफी सवाल बनते हैं। तो सबसे पहला सवाल बनता है पार्श्वनाथ पहाड़ी कौन धर्म से संबंधित है? जो जैन धर्म से संबंधित है। और है कहाँ पे? गिरिडीह जिले में स्थित है। और इसकी और पार्श्वनाथ पहाड़ी जो है झारखंड की सबसे ऊंची पहाड़ी है। इसकी ऊंचाई ऊंची पहाड़ी है तो इसकी ऊंचाई कितनी है? 1365 मीटर है। अगर फीट में भी पूछा गया है JSSC एसआई में तो 4480 फीट हो जाएगा।
तो झारखंड राज्य में स्त्री पुरुष अनुपात के मामले में किस जनजाति की महिलाएं पुरुष जनसंख्या से अधिक है? झारखंड की कौन सी जनजाति है जिनमें महिलाओं की संख्या पुरुषों से अधिक है? तो खड़िया, तो खड़िया जनजाति में महिलाओं की संख्या पुरुषों से अधिक है, तो खड़िया आंसर है। झारखंड की कौन सी जनजाति को सरल कारीगर के रूप में वर्गीकृत किया गया है, यानी कि शिल्पी के रूप में वर्गीकृत किया गया है? तो झारखंड की शिल्पी जनजाति कौन है? महाली, जो बांस की से सामान बनाने की कला में निपुण होते हैं, तो महाली हो जाएगा। तो झारखंड की उस जनजाति का नाम बताएं जहां दूल्हा सभी वैवाहिक खर्चों का भुगतान करता है। तो झारखंड के कौन सा जनजाति है जहां पे विवाह में जितना भी खर्च होता है इसका भुगतान किसके द्वारा किया जाता है? दूल्हा के द्वारा। तो माल पहाड़िया जनजाति में, तो माल पहाड़िया जनजाति हो जाएगा। तो ये थे झारखंड जी के 1500 महत्वपूर्ण प्रश्नों का चौथा सेट। अब अगले के सेट में और कुछ महत्वपूर्ण सवाल देखेंगे, तब तक देखते रहिए पुराने के सेट।